नमस्कार दोस्तों, मैं पर्व वैद्य CineSpeaks की तरफ से एक बार फिर लाया हूं ब्रेकिंग न्यूज। आज दो बड़े फैसले आए हैं, दो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है। एक आई है बॉम्बे High Court से, दूसरी आई है Supreme Court से, और दोनों ही ब्रेकिंग न्यूज या दोनों ही फैसले सीधा सीधा महाराष्ट्र सरकार के अगेंस्ट है, Uddhav Thackrey के अगेंस्ट है। पहला फैसला सबसे बड़ा जो है, Kangana Ranaut का BMC के अगेंस्ट जो केस चल रहा था वो Kangana Ranaut ने जीत लिया है। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने जीत लिया है। BMC ने जो उनका ऑफिस तोड़ा था उसका जुर्माना BMC को भरना पड़ेगा। एक सर्वेयर इशू किया गया है, सर्वेयर को अपॉइंट किया गया है, माफ़ कीजिएगा, वो इस बात को देखेगा कि कितने खर्चा हुआ है या कितना पैसा वेस्ट या कितना डिस्ट्रॉय किया है BMC ने, उस हिसाब से उतना जुर्माना BMC को पे करना पड़ेगा Kangana Ranaut को। या कंगना उस ऑफिस को वापस बनाना चाहे तो वो भी किया जा सकता है, वो कंगना की चॉइस पे डिपेंड करता है। Kangana Ranaut ने इसको लेकर क्या कहा है, आइए जानते हैं। ये उन्होंने ट्वीट किया है, When individual stands against the government and wins, it's not the victory of the individual, but it's the victory of the democracy. ये सीधा सीधा इन्होंने लोकतंत्र की जीत बताई है। ये बोले, उन्होंने कहा कि ये मेरी जीत नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट के अगेंस्ट मैं खड़ी थी, तो ये एक डेमोक्रेसी की जीत है कि उन डेमोक्रेसी के कारण मैं आज जीत पाई। उन्होंने लिखा है कि thank you everyone who gave me courage and thanks to those who laughed at my broken dreams. और उन्होंने ये कहा है कि उन लोगों को मैं बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ जो मेरे टूटते सपने पर बहुत हंस रहे थे, thank you. और उन लोगों को भी जो लोग विलन बने मेरे लिए ताकि मैं Hero बन सकी, so thank you so much उन्होंने किया है और बहुत ही स्मार्टली ट्वीट किया है। जाहिर सी बात है बहुत खुश है Kangana Ranaut. अब बात कर लेते हैं दूसरा बड़ा फैसला जो आया है Arnab Goswami की Bail को लेकर, जो Supreme Court में चल रहा था। Supreme Court ने भी High Court को टारगेट किया है इस बात के लिए कि कैसे आपने 306 लगा दिया, किस हिसाब से। Bail तो मिलनी ही मिलनी थी Arnab Goswami को, इतना समय कैसे लगा, 7 दिन अर्नब जेल में थे, क्या रीज़न है उसके पीछे। बीएम माफ़ कीजिएगा, Supreme Court अब हर एक सबूत मांग रहा है High Court से कि किस हिसाब से, किसके कहने पे या क्या सोच के आपने कौन से सबूत देखे, क्या गवाह देखे कि Arnab Goswami को आपने Bail नहीं दी। ये तो मामला था ही नहीं वाला कि जिसमें Bail ना मिले, किस टाइप का आपने सोचा। ये अब High Court के अगेंस्ट हो चुका है और ये भी सीधा सीधा जाता है ठाकरे सरकार के अगेंस्ट, Mumbai Police के अगेंस्ट। अब धाराशाही हो चुकी है ठाकरे सरकार, बहुत दिक्कत में आ चुकी है, ये तो हम साफ देख पा रहे हैं, स्पेशली Kangana Ranaut के बाद से। Kangana Ranaut ने जैसे ये केस जीता है, ठाकरे सरकार आ चुकी है बहुत मुश्किल में। खैर, आगे की न्यूज़ के लिए आप लोग देखते रहिए CineSpeaks. बहुत बहुत धन्यवाद।